हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है test iq में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे types of link. लिंक कितने प्रकार के होते हैं और इनको हम डिटेल में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के बाद में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी कि लिंक कितने टाइप के होते हैं और एग्जाम्पल आप देख के समझ जाएंगे कि ये कौन सा लिंक है। तो मेनली जो लिंक होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। कौन-कौन से? Rigid link, flexible link और fluid link. कौन-कौन से होते हैं? Rigid link, flexible link और fluid link. ये तीनों नाम आपको याद रखने हैं। इनको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है rigid link. तो rigid link क्या होता है? In this type of link deformation are negligible. इसका क्या मतलब है? जो कोई भी लिंक है उसमें हम डिफॉर्मेशन को कंसिडर नहीं करेंगे। यदि वहां पे डिफॉर्मेशन हो रहा है तो उसको हम rigid link नहीं कंसिडर करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जब आप एग्जाम्पल देखोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल है इंजन के जो पार्ट होते हैं, जैसे कि कनेक्टिंग रॉड, क्रैंक, सिलेंडर और पिस्टन। जैसा कि आपको यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा है, ये क्या है आपका, ये सिलेंडर है। इसमें आपने देखा होगा कि इंजन कई सालों तक चलता है, तो इसका मतलब वहाँ पे डिफॉर्मेशन क्या हो रहा है, नेग्लिजिबल। और इसके अंदर ये हो गया आपका पिस्टन, और पिस्टन से जुड़ी हुई है आपकी कनेक्टिंग रॉड, और कनेक्टिंग रॉड से जुड़ा हुआ है आपका क्रैंक। ये सब क्या है, rigid link है। अगला लिंक हम देखते हैं flexible link. Flexible link क्या होता है? In this type of link deformation are there but in permissible limit. यानी कि डिफॉर्मेशन हो रहा है, डिफॉर्मेशन को हम कंसिडर कर रहे हैं, लेकिन क्या हो रहा है, बट इन परमिसिबल लिमिट। यानी कि जितनी हम लिमिट कंसिडर कर रहे हैं उस लिमिट के अंदर ही डिफॉर्मेशन हो रहा है, उससे ज़्यादा होगा तो उसको हम flexible link कंसिडर नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल बेल्ट, रोप और चेन। यहाँ पे आप सभी को पता है कि जैसे कि हमारी बाइक की जो चेन होती है वहाँ पे थोड़े दिन बाद में चेन लूज हो जाती है। इसका मतलब वहाँ पे डिफॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन एक लिमिट तक ही डिफॉर्मेशन हम कंसिडर करते हैं, उसके बाद में हम चेन चेंज कर लेते हैं। तो वहाँ पे डिफॉर्मेशन हो रहा है लेकिन लिमिट के अंदर हो रहा है। कितनी लिमिट? जो लिमिट हम कंसिडर करते हैं उसे हम बोलते हैं परमिसिबल लिमिट, यानी इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे आप एग्जाम्पल याद रख सकते हैं बेल्ट, रोप और चेन। और यहाँ पे आपको ये भी दिख रहा है, ये रोप, रोप भी धीरे धीरे क्या होती है, उसकी थोड़ी सी लेंथ जो है वो इंक्रीज होती जाती है, और चेन में भी और बेल्ट में भी डिफॉर्मेशन होता है। और लास्ट आपका लिंक है fluid link. अब फ्लूइड जो है वो लिंक कैसे बनता है? यदि हम फ्लूइड को किसी क्लोज्ड वेसल में डाल के और एक तरफ से हम फोर्स लगाएंगे और वो फोर्स जो है दूसरी टा-, दूसरी तरफ यदि ट्रांसमिट होता है तो वो एक लिंक की तरह कंसिडर किया जाएगा। यानी कि क्लोज्ड वेसल के अंदर होगा फ्लूइड तभी वो लिंक की तरह बिहेव करेगा। When power is transmitted by fluid pressure, यानी कि फ्लूइड के प्रेशर की वजह से यदि पावर ट्रांसमिट हो रहा है तो फ्लूइड वहाँ पे एक लिंक की तरह कार्य करेगा। For example hydraulic ram, hydraulic press, hydraulic jack और हाइड्रोलिक लिफ्ट, ये जितने भी हाइड्रोलिक वाली चीज़ें होती हैं वहाँ पे फ्लूइड एक लिंक की तरह वर्क करता है। जैसा कि आपने देखा होगा यहाँ पे देखिए ये आपकी एक रैम है, इधर हमने यदि फोर्स एफ वन लगाया तो ये जो इस फ्लूइड से फोर्स ट्रांसमिट होगा और ये हमारा आउटपुट जो है फोर्स मिल जाएगा। यानी कि इधर से हम फोर्स लगाएंगे तो ये आपकी कार जो है लिफ्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब ये जो फ्लू फ्लूइड प्रेशर की वजह से जो आपका फोर्स है, जो आपकी पावर है, वो ट्रांसमिटेड हो रही है। और हाइड्रोलिक जो है आपका जैक आपने देखा ही होगा, जैक से हम यहाँ से प्रेस करते हैं तो ये जो जैक है यानी कि यहाँ से लिफ्ट होता जाता है। तो हमने यहाँ पे कंसिडर क्या क्या किया, तीन लिंक हमने डिस्कस किए हैं, rigid link, flexible link और fluid link. तो फ्रेंड्स ये था छोटा सा वीडियो। वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए थैंक यू। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में कोई भी आपको दिक्कत हो तो बता सकते हैं, और वीडियो को शेयर जरूर करें, और चैनल पर यदि नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। और लिंक नीचे जो है इंस्टाग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप मुझे फॉलो करके कोई भी आप क्वेरी पूछ सकते हैं, और टेलीग्राम लिंक का भी लिंक जो है आपका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you.